जिन लोगोंने इश्वर को जाना है या जिनोंने पर्मानंद का अनुभव किया है, वे ऐसी चीजे कर सकते हैं, जो एक साधारण व्यक्ति नहीं कर सकता। मैं ये जानना चाहता हूं कि क्या इंसान की उपलब्धियों की कोई सीमा होती है? भौतिकता की हमेशा एक सीमा होती है, है न? आप इसे स्ट्रेच कर सकते हैं, लिकिन फिर भी भौतिक शरीर की एक सीमा होती है, भौतिक का मतलब भी सीमा है, है न? एक भौतिकता का आधार ही सीमित सीमा रेखा है, है कि नहीं? एक सीमित सीमा रेखा की वज़े से ही आप इसे भौतिक कह सकते हैं अगर आप उस सीमा रेखा को मिटा दें, जो किसी भौतिक आकार की है तो भौतिकता जैसे कोई चीज नहीं रह जाएगी वो जो असीमित है, वो भौतिक नहीं है, है ना? तो क्या कोई सीमा है? निश्चित रूप से है. प्रकृती ने आप पर बहुत सारी सीमाईं लगा रखी हैं. पर मैं ये बता रहा हूँ, कि आप नई सीमाईं जात कर रहे हैं. इसकी जरुरत नहीं है. प्रकृती ने पहले ही आपके लिए बहुत सारी सीमाईं लगा रखी हैं. आपको और सीमाईं गड़कर, अभी आप जो हैं, खुद को उससे और छोटा बनाने की जरुरत नहीं हैं. एक इंसान, ईश्वर और स्वर्ग वगरे के बारे में इतनी बातें आम तोर पर अभव कर रहे होते, तो आप दूसरी चीजों के बारे में ज्यादा बातें नहीं करतें. ये अपने आप में जबरदस्त है, ये एक दो पहर में मचली को इनसान मना देता है. क्या ये जबरदस्त नहीं हैं? लेकिन ये इसे अंजाने में कर रहे हैं. अगर वो चेतना के साथ मचली को इनसान में बदल दें, तो ये अद्भुद घटना होगी, है न? है कि नहीं? ये नामुम्किन जबरदस्त काम आप सभी कर रहे हैं, लेकिन अंजाने में. तो सवाल ये है, कि आपका कितना हिस्सा आपकी चेतना में आ गया है, अगर आप ध्यान दें, तो पाएंगे कि अभी आप अपने एक प्रतिशत हिस्से के बारे में भी चेतन नहीं हैं. अगर कुछ और प्रतिशत चेतना में आ जाए, तो अचानक आप जो भी काम करते हैं, वो सुपर हुमन लगता है अब मेरे आसपास के लोग हर दिन ऐसी कई चीज़ें देखते हैं, जिन पर वो विश्वास नहीं कर सकते तो लोग कहते रहते हैं, सद्गुरू क्या आप सुपर यूमन हैं? क्या आप एक इंसान हैं? मैं उन्हें याद दिलाता हूँ ये सुपर यूमन बनने के बारे में नहीं है, बलकि ये समझने के बारे में हैं कि यूमन होना ही सुपर है अब मैं आपको एक कहानी सुनाता हूँ एक आदमी में आध्यात्मिक प्यास जाग उठी उन दिनों जब आध्यात्मिक प्यास जाकती थी तो लोग जंगल में चले जाते थे तो वो जंगल चला गया और उसने बैठ कर ध्यान करने के लिए एक अच्छी सी चटान ढून ली वो बैठ गया और फिर उसने देखा कि कुछी दूरी पर एक लोमड़ी थी उसके सामने के दोनों पैर कटे हुए थे लोमड़ी अपंग थी शायद किसी शिकारी के जाल में भस कर उसकी दोनों टांगे कट गई थी प्रकृती किसी भी प्रकार की असमर्थता पर दया नहीं दिखाती असमर्थ लोगों की मदद करना ये काम सिर्फ इंसान ही ये इंसानी समाज की खासियत है प्रकृती में अगर आप अपना भोजन नहीं जुटा सकते तो आप गय काम से तो यहां एक लोमडी थी जिसके आगे की दोनों टांगे कटी हुई थी लेकिन दिखने में वो स्वस्थ और हटी-कटी लग रही थी उसने ये देखा और वो सोचने लगा कि पैरों के बिना ये लोमडी अपना काम कैसे चला रही है फिर वो बैट गया उसे ध्यान लगाना था उसने जाप शुरू किया कुछ समय तक चलता रहा जब शाम हुई उसे एक शेर के गुर्रानी की आवाज सुनाई दी जैसे ही उसने गर्र की आवाज सुने ओम गायब हो गया और वो एक पेड़ पर चड़कर बैट गया वो ध्यान व्यान सब भूल गया फिर शेर अपने मूँ में मास का एक टुकड़ा दबाया आया और वो टुकड़ा उसने उस अपंग लोमडी के सामने रख दिया लोमडी ने वो मास खा लिया और शेर वहाँ से चला गया उस आदमी ने सोचा ओ, ये तो एक दैवी संदेश है भगवान मुझसे कुछ कहना चाते है एक अपंग लोमडी को एक खूंखार शेर खाना खिला रहा है ये सबसे बड़ा चमतकार है भगवान मुझे कोई संदेश दे रहे है वो संदेश क्या है, क्या है, क्या है वो ध्यान लगाना पूरी तरह से भूल गया और सोचने लगा, कि वो संदेश क्या है फिर उसने खुद ही अपना एक संदेश बना लिया उसने कहा, भगवान मुझसे कहना चाते है कि इस चमतकारी जंगल में एक अपंग लोमडी को भी एक खुंखार शेर खाना लाकर देता है जब ऐसी व्यवस्था है तो मूर्ख, तू तो आध्यात्म के मार्ग में है तू क्यों खाने के बारे में सोच रहा है बस एक जगा पर बैठ खाना तेरे पास आ जाएगा तो वो बैठ गया एक दिन दूसरा दिन तीसरा दिन चटवे साथवे दिन तक वो जिन्दा रहने के लिए तडपने लगा वो हिल भी नहीं पा रहा था बिलकुल कमजोर तडप रहा था लगभग मरने जैसी हालत थी उस रास्ते से एक योगी गुजर रहे थे उन्होंने वो आवाजें सुनी वो उसके पास आए और पूछा क्या हुआ तुमारी ये हालत कैसे हो गई आदमी बोला ओ महान योगी मुझे एक दैवी संदेश मिला था मैंने उसका पालन किया और ऐसा हो गया योगी ने पूछा क्या हुआ था आदमी बोला वहाँ उस लोमडी को देखिए देखिए वो कितनी तंदरुस्त है रोज एक शेर उसके लिए मास का एक टुकडा लेकर आता है और उसे खिलाता है आपको नहीं लगता कि ये दैवी संदेश है बताईए क्या ये सच में दैवी संदेश है योगी ने कहा निश्चित रूप से ये एक दैवी संदेश है लेकिन तुमने एक दैवी शेर के बजाए एक अपंग लोमडी की नकल करना क्यों चुना है तो ये चुनाव आपको करना है अगर आप एक अपंग लोमडी की नकल कर रहे है तो एक दायालू शेर आपको चमतकारी लगेगा ये कोई चमतकार नहीं है ये किया जा सकता है हाँ, ये किया जा सकता है इसमें कोई चमतकार नहीं है लेकिन इसे देखने के दो तरीके हैं एक तो ये कि सब को चमतकार है अच्छा बताईए आप जमीन में गंदगी डालते हैं और पेड से आम निकलाते हैं मीठ है आम गंदगी और आमों की मिठास क्या वो दोनों एक ही चीज है? वो एक ही हैं है कि नहीं? क्या वो दोनों एक नहीं है? जो खाना आप खाते हैं और अगले दिन टॉयलेट में जो आप करते हैं, वो एक ही है, है कि नहीं? हाँ या ना? अगर कल आप उस गंदगी को खेत में डालेंगे, तो फिर से वो आपका खाना बन जाएगी, है कि नहीं? दोनों एक ही हैं, लेकिन क्या आप दोनों के साथ एक सा बरताफ कर सकते हैं? नहीं, आपके पास ये समझ होनी चाहिए, कि कैसा बरताफ करें, लेकिन हैं वो दोनों एक ही, है ना? गंदगी से आम बनना, क्या ये चमतकार नहीं है? मचली को इंसान बनाना क्या ये चमतकार नहीं है? हाया ना हर चीज एक चमतकार है ये जिन्दगी को देखने का एक तरीका है जिन्दगी को देखने का दूसरा तरीका ये है कि कुछ भी चमतकार नहीं है सब कुछ कारण और परिणाम के बीच हो रहा है अगर आपकी दृष्टी इतनी सीमिध है कि आप कारण को नहीं देख पा रहे आपको सिर्फ परिणाम ही दिखाई दे रहा है तो फिर ऐसा ही होगा अगर आप कारण और परिणाम दोनों को देख सकते हैं तो सब कुछ समझाया जा सकता है सब कुछ दोहराया जा सकता है सब कुछ संभव बनाया जा सकता है अब मैं एक ऐसी तकनीक के बारे में बात कर रहा हूँ जो आपको एक चमतकार बना देगी लेकिन वो कोई चमतकार नहीं है सारी तकनीके चमतकार जैसी लगती हैं है ना? मान लीजे कि आप एलेक्टरिसिटी के बारे में कुछ भी नहीं जानते और अभी हॉल में बिलकुल अंधेरा है और मैं आपसे कहता हूँ देखेगा भी मैं बस दिवार के इस हिस्से को छूँँगा और पूरे हॉल में रोश्णी हो जाएगी और अगर मैं ऐसा कर दूँ तो वाह आप मेरे सामने सिर जुका देंगे है ना? कोई भी चीज जो आपको समझ नहीं आती वो आपके लिए एक चमतकार है है ना? कोई भी चीज जिसे आप नहीं समझ पाते वो आपके लिए एक चमतकार है अभी मैं अपनी जेब से एक चीज निकालूँगा ये बस प्लास्टिक और मेटल से बनी है और मैं ऐसा करके भारत, अमेरिका या कहीं भी मौजूद किसी व्यक्ति से बात करूँगा ये चमतकार है की नहीं समस्या ये है कि आप सभी के पास है अगर ये केवल मेरे पास होता अगर मेरे पास हजार साल पहले सेलफोन होता तो मैं भागवान बन चुका होता लेकिन ये मेरे पास बहुत देर से आया अगर हजार साल पहले मेरे पास एक लाइट बल्ब होता तो मैं भागवान बन सकता था लेकिन वो मुझे बहुत देर से मिला तकनीके कभी सही वक्त पर नहीं आई है न? जो भी चीज आपको समझ नहीं आती वो आपके लिए एक चमतकार है और साथ ही क्या एक भी ऐसी चीज है जिसे आप पूरी तरह से समझते हैं? मैं चाता हूँ कि आप इस पर गौर करें क्या आप इस फूल को पूरे तरीके से समझते हैं? समझते हैं? हो सकता है कि दस हजार साल तक आपने बौटनी पड़ी हो लेकिन क्या आप इस फूल को पूरी तरह से समझते हैं? क्या आप अस्तित्व के एक पर्मानू को भी समझते हैं? बताईए, नहीं, तो सब कुछ चमतकार है. अगर आप पर्याप्त गहराई से देखें, तो सब कुछ चमतकारी है. एक स्तर पर सब कुछ समझाया जा सकता है, और दूसरे स्तर पर सब कुछ चमतकारी है. यही जीवन की खूबसूरती है अगर आप में जरूरी समझ है और जानने की उत्सुक्ता और जिग्यासा है तो आप उसे पूरा समझ सकते हैं और फिर भी उसे देखकर आश्चर्य कर सकते हैं आप अपनी पूरी जिंदगी इस फूल का अध्यन कर सकते हैं और फिर भी उसे देखकर हैरान हो सकते हैं यही अस्तित्व की खूबसूरती है, है ना? या फिर आप एक मूर्ख भी हो सकते हैं जो इस फूल के बारे में नतीजे निकाल लें और मान लें कि आपको सब पता हैं यही अंतर है आपके जीवन की हर चीज ऐसी ही है, है कि नहीं? हाँ? आपके जीवन में सब कुछ ऐसा ही है तो यह चमतकारी भी है और साधारन भी इसे समझाया भी जा सकता है और यह समझ से परे भी है यह इनसान भी है और भगवान भी आप दोनों पहलूओं के बीच खेल सकते हैं यह बहुत सुन्दर है आप जानवर भी बन सकते हैं हाँ? इनसान बहुत आसानी से जानवरों जैसा बरताव कर सकते हैं, है न? क्योंकि इनसानी स्वभाव को प्रकृती ने फिक्स नहीं किया है आप पूरी आजादी से जानवर की फितरत से इनसान की फितरत और फिर इश्वरी फितरत अपना सकते हैं और चाहें तो वापस आ सकते हैं यह बहुत खुबसूरत है इससे बरबाद मत कीजिए